Beeru academy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का स्वागत है। डियर डियर बात करेंगे उत्तर प्रदेश में बीएड चयनितों को लेकर के जो मामला उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में फंसा हुआ है माननीय सुप्रीम कोर्ट में, जिसकी सुनवाई आप जानते हैं कि बाईस जनवरी को होने वाली थी, लेकिन एक महत्वपूर्ण जो अपडेट है वो प्राप्त हो रही है। सुनवाई बाईस जनवरी को नहीं होगी, उसका क्या रीजन है, आखिरकार इस सुनवाई पर क्या कुछ हो सकता है, पूरी तरीके से चर्चा करेंगे। लेकिन जितने लोग चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। डियर आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर डायरी नंबर उनतालीस चार सौ पैंतालीस आब्लिक दो हजार तेईस पूरी तरीके से लिखा हुआ है। यहाँ पर जो केस की सुनवाई बाईस जनवरी को होने जा रही थी, दरअसल सुप्रीम कोर्ट में उत्तर प्रदेश की उनहत्तर हजार में जो बीएड के कैंडिडेट चयनित हैं उनको बाहर करने के लिए एक याचिका लगाई गई है गुड्डू सिंह की तरफ से, और उसकी सुनवाई जो बाईस जनवरी को होने जा रही थी, दरअसल अब उसको तेईस जनवरी को रजिस्ट्रार के पास पहले उसकी इसको शिफ्ट किया गया है। ऐसा क्यों किया गया है डियर? क्योंकि आप जानते हैं कि पिछली सुनवाई जब चार जनवरी दो हज़ार चौबीस को इस केस की हुई थी माननीय सुप्रीम कोर्ट में, तो वहां पर सुप्रीम कोर्ट ने सभी पक्षों को नोटिस इशू कर दिए थे और अब रजिस्ट्रार के पास इसीलिए इस मामले को तेईस जनवरी को लगाया गया है कि रजिस्ट्रार पहले आपके द्वारा जांच की जाएगी कि सभी पार्टियों को नोटिस सर्व हो गई है कि नहीं, उसके बाद जो अगली डेट है वो मिलेगी। आप यहां पर देख सकते हैं लिखा हुआ है कि गुड्डू सिंह की हेयरिंग अब बाईस को नहीं होगी बल्कि तेईस जनवरी को रजिस्ट्रार ऑफिस में लग गई है। पहले ऑफिस जांच करेगी सभी पार्टियों को नोटिस सर्व हो गया है या नहीं, उसके बाद ऑफिस रिपोर्ट बनने के बाद अगली डेट मिलेगी। केस नंबर आप देख सकते हैं दस संतानवे आब्लिक दो हजार तेईस Guddu Singh and others versus Union of India others is listed on तेईस एक दो हजार चौबीस in court number R two as item number subject to order for the day Supreme Court of India. आप देख सकते हैं पूरी तरीके से केस स्टेटस इसका चेक किया गया। तो अब ये जो है तेईस जनवरी को रजिस्ट्रार ऑफिस में इसकी जो डेट है लगी है और वहां से ये देखा जाएगा कि पिछली सुनवाई में जब सभी को नोटिस इशू किए गए थे तो वो नोटिस सभी को सर्व हो पाई है या नहीं, उसके बाद ही इस मामले पर आगे कुछ होगा। आप जानते हैं डियर कि एन सी टी का जो अट्ठाईस जून दो हज़ार अठारह का गजट क्वैश हो चुका था, तो उसके बाद उत्तर प्रदेश में जो उनहत्तर हजार की शिक्षक भर्ती है, जहां पर बीएड के लगभग तीस हजार से ज्यादा कैंडिडेट सिलेक्ट हैं, सूबे में जॉब कर रहे हैं, पिछले दो साल से टाइम ऑफ पीरियड से ज्यादा यहां पर वो सेवाएं दे रहे हैं। अब यहाँ पर गुड्डू सिंह जो एक शिक्षा मित्र हैं उनकी तरफ से एक पिटीशन फाइल की गई है और उनका कहना है कि जब गजट क्वैश हो चुका तो जिस गजट के अकॉर्डिंग ये लोग जॉब कर रहे हैं, अब इन गजट क्वैश है तो इनको बाहर कीजिए और जो कट ऑफ आपने साठ पैंसठ कर दी थी उसको डाउन करके चालीस पैंतालीस करके शिक्षा मित्रों को चौबीस अंक का भारांक देते हुए सीटों को कंप्लीट रूप से पूर्ण कर लीजिए। ये मैटर को लेकर के ये माननीय सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाए हैं। और पिछली बार जो, जो इनके एडवोकेट थे उनके द्वारा पूरी तरीके से यह तर्क रखा गया, चूंकि बीएड की तरफ से आप जानते हैं एडवोकेट ने साफ तौर पर कहा कि जो उत्तर प्रदेश की उनहत्तर हजार की शिक्षक भर्ती है वो ऑलरेडी इलाहाबाद हाई कोर्ट के डबल बेंच से डिसाइड होते हुए माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जस्टिस यू यू ललित जी के दिशा निर्देश के बाद भर्ती कंप्लीट हुई है। जबकि डीएलएड की तरफ से या शिक्षा मित्रों की तरफ से जो एडवोकेट हैं, जो गुड्डू सिंह की याचिका पर एडवोकेट हैं, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि जो यू यू ललित और इलाहाबाद हाईकोर्ट की डबल बेंच का डिसीजन आया था रामशरण मौर्य वाले केस को, दरअसल वो केवल कट ऑफ को लेकर के था, क्योंकि जब विज्ञापन आया था उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती का, तब कट ऑफ चालीस पैंतालीस रखी गई थी और जैसे ही एग्जाम कंडक्ट करवा पाती है सरकार उत्तर प्रदेश की, तो उसके अगले ही दिन इन्होंने कट ऑफ को चालीस पैंतालीस से बढ़ा करके साठ पैंसठ कर दिया था। और साठ पैंसठ जब किया तब मामला इलाहाबाद हाईकोर्ट पहुंचा और वहां से सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा था। वहां पर राज्य सरकार से निश्चित तौर पर कोर्ट ने पूछा कि आपने विज्ञापन में चालीस पैंतालीस रखा, फिर आपने साठ पैंसठ क्यों कर दिया? तो वहां पर यूपी की राज्य सरकार ने साफ तौर पर कहा कि क्वालिटी एजुकेशन को लेकर के हमने ऐसा किया है, चूंकि हमारे पास साठ पैंसठ कट ऑफ को लेकर के भी लगभग डेढ़ लाख कैंडिडेट पास हुए हैं और सीटों के सापेक्ष ऑलरेडी वो दो, दो गुने से ज्यादा हैं, इसलिए हमने कट ऑफ को इंक्रीज किया है। तो वहां पर कोर्ट ने सरकार के पाले में गेंद डाल दी थी और निश्चित तौर पर सरकार की जीत करा दी थी। लेकिन अब उस भर्ती प्रक्रिया में एन सी टी के गजट को लेकर के कुछ बातें थी एलिजिबिलिटी को कि नहीं रामशरण मौर्य वाले केस में, इसी को लेकर के स्थिति स्पष्ट करानी है। गुड्डू सिंह की जो याचिका लगी हुई है, अगर रामशरण मौर्य वाले केस में बीएड जिस गजट के बेस पर आया है, एन सी टी को चैलेंज अगर किया गया रहा होगा तब भी, और यू यू ललित जी ने पूरी तरीके से राज्य सरकार की जीत कर दी थी, बीएड कैंडिडेटों को पात्र किया था, तो निश्चित तौर पर उनहत्तर हजार में जो बीएड के कैंडिडेट हैं वो पूरी तरीके से सेफ जोन में खड़े रहेंगे। लेकिन अगर रामशरण मौर्य वाले केस में सिर्फ कट ऑफ को लेकर के चर्चा हुई होगी और एन सी टी के गजट या एलिजिबिलिटी को लेकर के कोई मैटर नहीं हुआ होगा, तो निश्चित तौर पर इस पूरे भर्ती प्रक्रिया में भी विवाद की जो स्थिति है वो बढ़ जाएगी। और गुड्डू सिंह की जी, जी की तरफ से जो याचिका लगाई गई है, उनके एडवोकेट का साफ तौर पर यही कहना था पिछली सुनवाई में कि जो रामशरण मौर्य वाले केस का लगातार बीएड की तरफ से हवाला दिया जा रहा है वो सिर्फ कट ऑफ को लेकर के था, ना कि एन सी टी के गजट और एलिजिबिलिटी को लेकर के वो मैटर था। अब इसी मैटर को माननीय सुप्रीम कोर्ट पूरी तरीके से इंटरवीन करेगी, मामले को संज्ञान में शुरुआत से पूरी तरीके से लिसन करेगी। रामशरण मौर्य वाले केस को भी निश्चित तौर पर वो रेड करेंगे और उसके बाद जैसे ही इसकी अगली सुनवाई लगेगी तेईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को, आप देख रहे हैं कि रजिस्ट्रार ऑफिस पर पहुंची हुई है और वहां से अब ये चेक किया जा रहा है कि नोटिस सर्व हो चुकी है कि नहीं। उसके बाद एक जो नई डेट है वो मिलेगी और उसी डेट पर एक महत्वपूर्ण सुनवाई माननीय सर्वोच्च न्यायालय में बीएड चयनितों को लेकर के होने जा रही है। उम्मीद करता हूं सारे डाउट क्लियर हुए होंगे। कोई सवाल आपका रह गया है कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कीजिएगा। आपकी राय में क्या हो सकता है इस भर्ती प्रक्रिया में, वो भी आप मेंशन कर सकते हैं, क्योंकि इस भर्ती प्रक्रिया में जो बीएड के कैंडिडेट हैं पिछले दो साल से सिस्टम में वर्क दे रहे हैं, दरअसल उनको ब्रिज कोर्स भी सरकार नहीं करवा पाई। हालांकि ब्रिज कोर्स का जो इशू है वो इस भर्ती प्रक्रिया को इतना इफेक्ट नहीं कर पा रहा है, क्योंकि ब्रिज कोर्स को लेकर के उनहत्तर हजार की जो कैंडिडेट हैं वो ऑलरेडी सरकार को कई बार ज्ञापन दिए, साथ ही इलाहाबाद हाईकोर्ट में उन्होंने रिट याचिका भी इसके संदर्भ में लगाई थी और इसकी सुनवाई करते हुए हाई कोर्ट इलाहाबाद ने साफ तौर पर कहा था कि ब्रिज कोर्स कराना सरकार की नैतिक जिम्मेदारी है, इसके लिए आप किसी भी प्रकार से परेशान न होइए, इसका जो इफेक्ट है वो आपके ऊपर नहीं पड़ने वाला। तो ब्रिज कोर्स का मैटर यहाँ पर डजन मैटर कर पा रहा है, वो इतना बड़ा इशू नहीं है, लेकिन निश्चित तौर पर अगर एन सी टी के गजट को निश्चित तौर पर रामशरण मौर्य वाले में जिक्र ना हुआ होगा तो फिर पूरी भर्ती प्रक्रिया एक बार संदेहात्मक स्थिति पर जरूर आ सकती है और निश्चित तौर पर इस भर्ती प्रक्रिया में जो सुनवाइयां हैं वही सारी चीजें आगे स्पष्ट हो पाएंगी। पूरे वीडियो पर आपकी क्या राय है जरूर कमेंट कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।